नमस्ते दोस्तों, प्रस्तुत है Munshi Premchand की प्रसिद्ध उपन्यास Gaban का पांचवा भाग। नौ दिन गुजर गए। रमा रोज प्रातः दफ्तर जाता और चिराग जले लौटता। वह रोज यही आशा लेकर जाता कि आज कोई बड़ा शिकार फंस जाएगा, पर वह आशा न पूरी होती। इतना ही नहीं, पहले दिन की तरह फिर कभी भाग्य का सूरज न चमका। फिर भी उसके लिए कुछ कम श्रेय की बात नहीं थी कि नौ दिनों में ही उसने सौ रुपये जमा कर लिए थे। उसने एक पैसे का पान भी न खाया था। Jalpa ने कई बार कहा, चलो कहीं घूम आवे। तो उसे भी उसने बातों में टला दिया। बस कल का दिन और था। कल आकर रतन कंगन मांगेगी तो उसे वह क्या जवाब देगा? दफ्तर से आकर वह इसी सोच में बैठा हुआ था। क्या वह एक महीना भर के लिए और न मान जाएगी? इतने दिन वह और ना बोलती तो शायद वह उससे उर्ऋण हो जाता। उसे विश्वास था कि मैं उससे चिकनी चुपड़ी बातें करके राज़ी कर लूँगा। अगर उसने जिद की तो मैं उसे कह दूँगा, सर्राफ रुपए नहीं लौटाता। सावन के दिन थे, अंधेरा हो चला था। रमा सोच रहा था, रमेश बाबू के पास चलकर दो चार बाजियाँ खेलाऊं, मगर बादलों को देख देख कर रुक जाता था। इतने में रतन आ पहुँची। वह प्रसन्न न थी, उसकी मुद्रा कठोर हो रही थी। आज वह लड़ने के लिए घर से तैयार होकर आई है और मुरव्वत और मुलाहजे की कल्पना को भी कोसों दूर रखना चाहती है। Jalpa ने कहा, तुम खूब आई, आज मैं भी जरा तुम्हारे साथ घूम आऊँगी। इन्हें काम के बोझ से आजकल सिर उठाने की भी फुर्सत नहीं है। रतन ने निष्ठुरता से कहा, मुझे आज तो बहुत जल्द घर लौट जाना है। बाबूजी को कल की याद दिलाने आई हूँ। रमा उसका लटका हुआ मुँह देखकर ही मन में सहम रहा था। किसी तरह उसे प्रसन्न करना चाहता था। बड़ी तत्परता से बोला, जी हाँ खूब याद है। अभी सर्राफ की दुकान से ही चला आ रहा हूँ। रोज़ सुबह शाम घंटे भर हाजिरी देता हूँ, मगर इन चीज़ों में समय बहुत लगता है। दाम तो कारीगरी के हैं। मालियत देखिए तो कुछ नहीं। दो आदमी लगे हुए हैं, पर शायद अभी एक महीने से कम में चीज़ तैयार ना हो, पर होगी लाजवाब, जी खुश हो जाएगा। पर रतन जरा भी न पिघली, तिनक कर बोली अच्छा अभी महीने भर और लगेगा। ऐसी कारीगरी है कि तीन महीने में पूरी ना हुई। आप उससे कह दीजिएगा, मेरे रुपए वापस कर दे। आशा के कंगन देवियाँ पहनती होंगी, मेरे लिए ज़रूरत नहीं।
रमानाथ, एक महीना ना लगेगा, मैं जल्दी ही बनवा दूँगा। एक महीना तो मैंने अंदाजन कह दिया था, अब थोड़ी ही कसर रह गई है। कई दिन तो नगीने तलाश करने में लग गए। रतन, मुझे कंगन पहनना ही नहीं है भाई। आप मेरे रुपए लौटा दीजिए बस, सुनार मैंने बहुत देखे हैं। आपकी दया से इस वक्त भी तीन जोड़े कंगन मेरे पास होंगे, पर ऐसी धांधली कहीं नहीं देखी। धांधली के शब्द पर रमा तिल मिला उठा। धांधली नहीं, मेरी हिमाकत कहिए। मुझे क्या ज़रूरत थी अपनी जान संकट में डालता? मैंने तो पेशगी रुपए इसलिए दे दिए कि सोनार खुश होकर जल्दी से बना देगा। अब आप रुपए मांग रही हैं, सराफ रुपए नहीं लौटा सकता। रतन ने तीव्र नज़रों से देखकर कहा, क्यों? रुपए क्यों नहीं लौटाएगा? रमानाथ, इसलिए कि जो चीज़ आपके लिए बनाई है, उसे वह कहाँ बेचता फिरेगा? संभव है साल छः महीने में बिक सके, सबकी पसंद एक सी तो नहीं होती। रतन ने त्योरियाँ चढ़ाकर कहा, कुछ नहीं जानती, उसने देर की है, उसका दंड भोगे। मुझे कल या तो कंगन ला दीजिए या रुपए। आपसे यदि सर्राफ से दोस्ती है तो आप मुलाहिजे और मुरव्वत के सबब से कुछ न कह सकते हो। तो मुझे उसकी दुकान दिखा दीजिए। नहीं आपको शर्म आती हो तो उसका नाम बता दीजिए, मैं पता लगा लूँगी। वाह, अच्छी दिल लगी। दुकान नीलाम करा दूँगी, जेल भिजवा दूँगी। इन बदमाशों के लड़ाई के बगैर काम नहीं चलता। रमा अप्रतिभ होकर ज़मीन की ओर ताकने लगा। वह कितनी मनहूस घड़ी थी जब उसने रतन से रुपए लिए। बैठे बिठाए विपत्ति मोल ली। Jalpa ने कहा, सच तो है, इन्हें क्यों नहीं सर्राफ की दुकान पर ले जाते? चीज़ आँखों से देखकर इन्हें संतोष हो जाएगा। रतन, अब मैं चीज़ लेना ही नहीं चाहती। रमा ने कांपते हुए कहा, अच्छी बात है, आपको रुपए कल मिल जाएँगे। रतन, कल किस वक्त? रमानाथ, दफ्तर से लौटते वक्त लेता आऊँगा। रतन, पूरे रुपए लूँगी, ऐसा ना हो कि सौ दो सौ रुपए देकर टाल दे। रमानाथ, कल आप अपने सब रुपए ले जाइएगा। यह कहता हुआ रमा मर्दाने कमरे में आया और रमेश बाबू के नाम एक रुक्का लिखकर गोपी से बोला, इसे रमेश बाबू के पास ले जाओ, जवाब लिखाते आना। फिर उसने एक दूसरा रुक्का लिखकर विशंभर दास को दिया कि मानिक दास को दिखाकर जवाब लाए। विशंभर ने कहा, पानी आ रहा है। रमानाथ तो क्या सारी दुनिया बह जाएगी? दौड़ते हुए जाओ। विशंभर, और वह जो घर पर ना मिले? रमानाथ, मिलेंगे, वह इस वक्त कहीं नहीं जाते।
आज जीवन में पहला अवसर था कि रमा ने दोस्तों से रुपए उधार मांगे। आग्रह और विनय के जितने शब्द उसे याद आए, उसका उपयोग किया। उसके लिए यह बिल्कुल नया अनुभव था। जैसे पत्र आज उसने लिखे, वैसे ही पत्र उसके पास कितनी ही बार आ चुके थे। उन पत्रों को पढ़कर उसका हृदय कितना द्रवित हो जाता था, पर विवश होकर उसे बहाने करने पड़ते थे। क्या रमेश बाबू भी बहाना कर जाएँगे? उनकी आमदनी ज़्यादा है, खर्च कम। वह चाहे तो रुपए का इंतज़ाम कर सकते हैं। क्या मेरे साथ इतना सलूक भी ना करेंगे? अब तक दोनों लड़के लौट कर नहीं आए। वह द्वार पर टहलने लगा। रतन की मोटर अभी तक खड़ी थी। इतने में रतन बाहर आई और उसे टहलते देखकर भी कुछ बोली नहीं। मोटर पर बैठी और चल दी। दोनों कहाँ रह गए अब तक? कहीं खेलने लगे होंगे। शैतान तो है ही, जो कहीं रमेश रुपए दे दें तो चांदी है। मैंने दो सौ नाहक मांगे, शायद इतने रुपए उनके पास ना हो। ससुराल वालों की नोच खसोट से कुछ रहने भी तो नहीं पाता। माणिक चाहे तो हज़ार पाँच सौ दे सकता है, लेकिन देखना चाहिए, आज परीक्षा हो जाएगी। आज अगर इन लोगों ने रुपए ना दिए तो फिर बात भी ना पूछूँगा। किसी का नौकर नहीं हूँ कि जब वह शतरंज खेलने को बुलाएँ तो मैं दौरा चला जाऊँ। रमा किसी की आहट पाता तो उसका दिल ज़ोर से धड़कने लगता था। आखिर विशंभर लौटा, मानिक ने लिखा था, आजकल बहुत तंग हूँ, मैं तो तुम्ही से मांगने वाला था। रमा ने पुर्जा फाड़ कर फेंक दिया। मतलब ही कहीं का। अगर सब इंस्पेक्टर ने मांगा होता तो पुर्जा देखते ही रुपए लेकर दौड़े जाते। खैर, देखा जाएगा, चुंगी के लिए माल तो आएगा ही। इसकी कसर तब निकल जाएगी। इतने में गोपी भी लौटा। रमेश ने लिखा था, मैंने अपने जीवन में दो चार नियम बना लिए हैं और बड़ी कठोरता से उनका पालन करता हूँ। उनमें से एक नियम यह भी है कि मित्रों से लेन देन का व्यवहार न करूँगा। अभी तुम्हें अनुभव नहीं हुआ है, लेकिन कुछ दिनों में हो जाएगा कि जहाँ मित्रों से लेन देन शुरू हुआ, वहाँ मनमुटाव होते देर नहीं लगती। तुम मेरे प्यारे दोस्त हो, मैं तुमसे दुश्मनी नहीं करना चाहता, इसलिए मुझे क्षमा करो। रमा ने इस पत्र को भी फाड़ कर फेंक दिया और कुर्सी पर बैठकर दीपक की ओर टकटकी बांधकर देखने लगा। दीपक उसे दिखाई देता था, इसमें संदेह है। इतनी ही एकाग्रता से वह कदाचित आकाश की काली अभेद मेघ राशि की ओर ताकता। मन की एक दशा वह भी होती है जब आँखें खुली होती है और कुछ नहीं सोचता, कान खुले रहते हैं और कुछ नहीं सुनाई देता।
संध्या हो गई थी। म्यूनसिपैलिटी के अहाते में सन्नाटा छा गया था। कर्मचारी एक एक करके जा रहे थे। मेहतर कमरों में झाड़ू लगा रहा था। चपरासियों ने भी जूते पहनना शुरू कर दिया था। खोचे वाले दिन भर की बिक्री के पैसे गिन रहे थे। पर रमानाथ अपनी कुर्सी पर बैठा रजिस्टर लिख रहा था। आज भी वह प्रातःकाल आया था, पर आज भी कोई बड़ा शिकार न फंसा। वही दस रुपए मिलकर रह गए। अब अपनी आबरू बचाने का उसके पास और क्या उपाय था? रमा ने रतन को झांसा देने की ठान ली। वह खूब जानता था कि रतन की यह अधीरता केवल इसलिए है कि शायद उसके रुपए मैंने खर्च कर दिए। लेकिन अगर उसे मालूम हो जाए कि उसके रुपए तत्काल मिल सकते हैं तो वह शांत हो जाएगी। रमा उसे रुपए से भरी हुई थैली दिखाकर उसका संदेह मिटा देना चाहता था। वह खजांची साहब के चले जाने की राह देख रहा था। उसने आज जानबूझकर देर की थी। आज की आमदनी के आठ सौ रुपये उसके पास थे। इसे वह अपने घर ले जाना चाहता था। खजांची ठीक चार बजे उठा। उसे क्या गरज थी कि रमा से आज की आमदनी माँगता। रुपए गिनने से ही छुट्टी मिली। दिन भर वही लिखते लिखते और रुपए गिनते गिनते बेचारे की कमर दुख रही थी। रमा को जब मालूम हो गया कि खजांची साहब दूर निकल गए होंगे तो उसने रजिस्टर बंद कर दिया और चपरासी से बोला, थैली उठाओ, चलकर जमा कराएँ। चपरासी ने कहा, खजांची बाबू तो चले गए। रमा ने आँखें फाड़कर कहा, खजांची बाबू चले गए? तुमने मुझसे कहा क्यों नहीं? अभी कितनी दूर गए होंगे? चपरासी, सड़क के नुक्कड़ तक पहुँचे होंगे। रमानाथ, यह आमदनी कैसे जमा होगी? चपरासी, हुक्म हो तो बुला लाऊं? रमानाथ, अजी जाओ भी, अब तक तो कहा नहीं, अब उन्हें आधे रास्ते से बुलाने जाओगे? हो तुम भी निरे बछिया के ताऊ। आज ज़्यादा छान गए थे क्या? खैर, रुपए इसी दराज में रखे रहेंगे, तुम्हारी ज़िम्मेदारी रहेगी। चपरासी, नहीं बाबू साहब, मैं यहाँ रुपया नहीं रखने दूँगा। सब घड़ी बराबर नहीं जाती, कहीं रुपए उठ जाए तो मैं बेगुनाह मारा जाऊँगा। सुभीते का ताला भी तो नहीं है यहाँ। रमानाथ तो फिर ये रुपए कहाँ रखूँ? छपरासी, हुजूर अपने साथ लेते जाइए। रमा तो यह चाहता ही था। एक इक्का मंगवाया, उस पर रुपयों की थैली रखी और घर चला। सोचता जाता था कि अगर रतन भबकी में आ गई तो क्या पूछना। कह दूँगा दो चार दिन की ही कसर है, रुपए सामने देखकर उसे तसल्ली हो जाएगी।
Jalpa ने थैली देखकर पूछा, क्या कंगन न मिला? रमानाथ, अभी तैयार नहीं था। मैंने समझा रुपए लेता चलूँ, जिसमें उन्हें तस्कीन हो जाए। Jalpa, क्या कहा सर्राफ ने? रमानाथ, कहा क्या आजकल करता है? अभी रतन देवी आई नहीं? Jalpa, आती ही होगी, उसे चैन कहाँ? जब चिराग चले तक रतन न आई तो रमा ने समझा अब वह न आएगी। रुपए अलमारी में रख दिए और घूमने चल दिया। अभी उसे गए दस मिनट भी नहीं हुए होंगे कि रतन आ पहुँची और आते ही आते बोली, कंगन तो आ गए होंगे? Jalpa हाँ आ गए हैं, पहन लो। बेचारे कई दफ़ा सर्राफ के पास गए, अभागा देता ही नहीं, हीले हवाले करता है। रतन, कैसा सर्राफ है कि इतने दिन से हीले हवाले कर रहा है? मैं जानती कि रुपए झमेले में पड़ जाएँगे तो देती ही क्यों? न रुपए मिलते हैं, न कंगन मिलता है। रतन ने यह बात कुछ ऐसे अविश्वास से कही कि Jalpa जल उठी। गर्व से बोली, आपके रुपए रखे हुए हैं, जब चाहिए ले जाइए, अपने बस की बात तो है नहीं, आखिर जब सर्राफ देगा तभी तो लाएँगे। रतन, कुछ वादा करता है कब तक देगा? Jalpa, उसके वादों का क्या ठीक, सैकड़ों वादे तो कर चुका है। रतन, तो इसके मानी यह है कि अब वह चीज़ ना बनाएगा? Jalpa, जो चाहे समझ लो। रतन, तो मेरे रुपए ही दे दो, बाज आई ऐसे कंगन से। Jalpa छमक कर उठी, अलमारी से थैली निकाली और रतन के सामने पटक कर बोली, ये आपके रुपए रखे हैं, ले जाइए। वास्तव में रतन की अधीरता का कारण वही था जो रमा ने समझा था। उसे भ्रम हो रहा था कि इन लोगों ने मेरे रुपए खर्च कर डाले, इसीलिए वह बार बार कंगन का तगाजा कर रही थी। रुपए देखकर उसका भ्रम शांत हो गया। कुछ लज्जित होकर बोली, अगर दो चार दिन में देने का वादा करता हो तो रुपए रहने दो। Jalpa, मुझे तो आशा नहीं है कि इतनी जल्दी दे दे, जब चीज़ तैयार हो जाएगी तो रुपए मांग लिए जाएँगे। रतन, क्या जाने उस वक्त मेरे पास रुपए रहें या ना रहें। रुपए आते तो दिखाई देते हैं, जाते दिखाई नहीं देते, न जाने किस तरह उड़ जाते हैं। अपने ही पास रख लो तो क्या बुरा। Jalpa, तो यहाँ भी तो वही हाल है, फिर पराई रकम घर में रखना जोखिम की बात भी तो है। कोई गोलमाल हो जाए तो व्यर्थ का दंड पड़े। मेरे ब्याह के चौथे दिन ही मेरे सारे गहने चोरी चले गए। हम लोग जागते ही रहे पर न जाने कब आँख लग गई और चोरों ने अपना काम कर दिया। दस हज़ार की चपत पड़ गई। कहीं वही दुर्घटना फिर हो जाए तो कहीं के ना रहे। रतन, अच्छी बात है, मैं रुपए लिए जाती हूँ, मगर देखना निश्चिंत न हो जाना। बाबूजी से कह देना सर्राफ का पिंड न छोड़ें। रतन चली गई। Jalpa खुश थी कि सिर से बोझ टला। बहुधा हमारे जीवन में उन्हीं के हाथों कठोरतम आघात होता है, जो हमारे सच्चे हितैषी होते हैं। रमा कोई नौ बजे घूमकर लौटा। Jalpa रसोई बना रही थी। उसे देखते ही बोली, रतन आई थी, मैंने उसके सब रुपए दे दिए। रमा के पैरों के नीचे से मिट्टी खिसक गई। आँखें फैलकर माथे पर जा पहुँची। घबराकर बोला, क्या कहा? रतन को रुपए दे दिए? तुमसे किसने कहा था उसे रुपए दे देना? Jalpa, उसी के रुपए तो तुमने लाकर रखे थे। तुम खुद उसका इंतज़ार करते रहे, तुम्हारे जाते ही वह आई और कंगन मांगने लगी। मैंने झल्लाकर उसके रुपए फेंक दिए। रमा ने सावधान होकर कहा, उसने रुपए मांगे तो न थे? Jalpa, मांगे क्यों नहीं? हाँ, जब मैंने दे दिए तो अलबत्ता कहने लगी, इसे क्यों लौटाती हो, अपने पास ही पड़ा रहने दो। मैंने कह दिया, ऐसे शक्की मिजाज वालों का रुपया मैं नहीं रखती। रमानाथ, ईश्वर के लिए तुम मुझसे बिना पूछे ऐसा कोई काम मत किया करो। Jalpa, तो अभी क्या हुआ? उसके पास जाकर रुपए मांग ला, मगर अभी से रुपए घर में लाकर अपने जी का जंजाल क्यों मोल लोगे? रमा इतना निस्तेज हो गया कि Jalpa पर बिगड़ने की भी शक्ति न उसमें न रही। रुआसा होकर नीचे चला गया और स्थिति पर विचार करने लगा। Jalpa पर बिगड़ना अन्याय था। जब रमा ने साफ कह दिया कि ये रुपए रतन के हैं और इसका संकेत तक न दिया कि मुझसे पूछे बगैर रतन को रुपए मत देना, तो Jalpa का कोई अपराध नहीं। उसने सोचा, इस समय झल्लाने और बिगड़ने से समस्या हल न होगी। शांत चित्त होकर विचार करने की आवश्यकता थी। रतन से रुपए वापस लेना अनिवार्य था। जिस समय वह यहाँ आई है, अगर मैं खुद मौजूद होता तो कितनी खूबसूरती से सारी मुश्किल आसान हो जाती। मुझको क्या शामत सवार थी कि घूमने निकला। एक दिन ना घूमने जाता तो कौन सा मरा जाता था। कोई गुप्त शक्ति मेरा अनिष्ट करने पर उतारू हो गई है। दस मिनट की अनुपस्थिति ने मेरा सारा खेल बिगाड़ दिया। वह कह रही थी कि रुपए रख लीजिए। Jalpa ने जरा समझ से काम लिया होता तो यह नौबत काहे को आती। लेकिन फिर मैं बीती हुई बातें सोचने लगा। समस्या यह है कि रतन से रुपए वापस कैसे लिए जाएं। क्यों न चलकर कहूँ, रुपए लौटाने से आप नाराज़ हो गई। असल में मैं आपके लिए रुपए न लाया था, सर्राफ से इसलिए मांग कर लाया था जिसमें वह चीज़ बना कर दे दे। संभव है वह खुद ही लज्जित होकर क्षमा मांगे और रुपए दे दे।
बस इस वक्त वहाँ जाना चाहिए। यह निश्चय करके उसने घड़ी पर नज़र डाली। साढ़े आठ बजे थे, अंधकार छाया हुआ था। ऐसे में रतन घर से बाहर नहीं जा सकती। रमा ने साइकिल उठाई और रतन से मिलने चला। रतन के बंगले पर आज बड़ी बहार थी। यहाँ नित्य ही कोई न कोई उत्सव, दावत, पार्टी होती रहती थी। रतन का एकांत नीरस जीवन इन विषयों की ओर से उसी भांति लपकता था जैसे प्यासा पानी की ओर लपकता है। इस वक्त वहाँ बच्चों का जमघट था। एक आम के वृक्ष में झूला पड़ा था। बिजली की बत्तियाँ जल रही थी। बच्चे झूला झूल रहे थे और रतन खरी झुला रही थी। हू हा मचा हुआ था। वकील साहब इस मौसम में भी ऊनी ओवरकोट पहने बरामदे में बैठे शिगार पी रहे थे। रमा की इच्छा हुई कि झूले के पास जाकर रतन से बातें करें, पर वकील साहब को खड़े देखकर वह संकोच के मारे उधर न जा सका। वकील साहब ने उसे देखते ही हाथ बढ़ा दिया और बोले, आओ रमा बाबू, कहो, तुम्हारे म्युनिसिपल बोर्ड की क्या खबरें हैं? रमा ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा, कोई नई बात तो नहीं हुई। वकील, आपके बोर्ड में लड़कियों की अनिवार्य शिक्षा का प्रस्ताव कब पास होगा? और कई बोर्डों ने तो पास कर दिया। जब तक स्त्रियों की शिक्षा का काफ़ी प्रचार न होगा, हमारा कभी उद्धार न होगा। आप तो यूरोप ना गए होंगे। उफ, क्या आज़ादी है, क्या दौलत है, क्या जीवन है, क्या उत्साह है। बस मालूम होता है यही स्वर्ग है और स्त्रियाँ भी सचमुच देवियाँ हैं। इतनी हंसमुख, इतनी स्वच्छंद, यह सब स्त्री शिक्षा का प्रसाद है। रमा ने समाचार पत्रों में इन देशों का जो थोड़ा बहुत हाल पढ़ा था, उसके आधार पर बोला, वहाँ स्त्रियों का आचरण तो बहुत अच्छा नहीं है। वकील, नॉनसेंस, अपने अपने देश की प्रथा है। आप एक युवती को किसी युवक के साथ एकांत में विचरते देखकर दांतों तले उंगली दबाते हैं। आपका अंतःकरण इतना मलिन हो गया है कि स्त्री पुरुष को एक जगह देखकर आप संदेह किए बिना रह नहीं सकते। पर जहाँ लड़के और लड़कियाँ एक साथ शिक्षा पाते हैं, वहाँ यह जाति भेद बहुत महत्व की वस्तु नहीं रह जाती। आपस में स्नेह और सहानुभूति की इतनी बातें पैदा हो जाती हैं कि कामुकता का अंश बहुत थोड़ा रह जाता है। यह समझ लीजिए कि जिस देश में स्त्रियों की जितनी अधिक स्वाधीनता है, वह देश उतना ही सभ्य है। स्त्रियों को कैद में, पर्दे में या पुरुषों से कोसों दूर रखने का तात्पर्य यही निकलता है कि आपके यहाँ जनता इतनी आचार भ्रष्ट है कि स्त्रियों का अपमान करने में जरा भी संकोच नहीं करती।
युवकों के लिए राजनीति, धर्म, ललित कला, साहित्य, दर्शन, इतिहास, विज्ञान और हज़ारों ही ऐसे विषय हैं जिनके आधार पर वे युवतियों से गहरी दोस्ती पैदा कर सकते हैं। जहाँ लोगों की मनोवृत्तियाँ संकुचित रहती हैं। मैं साल भर यूरोप और अमेरिका में रह चुका हूँ। कितनी ही सुंदरियों के साथ मेरी दोस्ती थी, उनके साथ खेला हूँ, नाचा भी हूँ, पर कभी मुझसे ऐसा शब्द न निकलता था जिसे सुनकर किसी युवती को लज्जा से सिर झुकाना पड़े। और फिर अच्छे और बुरे कहाँ नहीं हैं। रमा को इस समय इन बातों में कोई आनंद न आया। वह तो इस समय दूसरी ही चिंता में मग्न था। वकील साहब ने फिर कहा, जब तक हम स्त्री पुरुषों को अबाध रूप से अपना अपना मानसिक विकास न करने देंगे, हम अवनति की ओर खिसकते चले जाएँगे। बंधनों से समाज का पैर न बांधिए, उसके गले में कैदी की जंजीर न डालिए। विधवा विवाह का प्रचार कीजिए, खूब जोरों से कीजिए। लेकिन यह बात मेरी समझ में नहीं आती कि जब कोई अधेड़ आदमी किसी युवती से ब्याह कर लेता है तो क्यों अखबारों में इतना कोहराम मच जाता है? यूरोप में अस्सी बरस के बूढ़े भी युवतियों से ब्याह करते हैं, सत्तर वर्ष की वृद्धाएँ युवकों से विवाह करती हैं, कोई कुछ नहीं कहता, किसी को कानों कान खबर भी नहीं होती। हम बुढ़ों को मरने से पहले ही मार डालना चाहते हैं। हालाँकि मनुष्य को कभी किसी सहगामिनी की ज़रूरत होती है तो वह बुढ़ापे में, जब उसे हरदम किसी अवलंब की इच्छा होती है, जब वह पर मुखापेक्षी हो जाता है। रमा का ध्यान झूले की तरफ़ था। किसी तरह रतन से दो दो बातें करने का अवसर मिले। इस समय उसकी सबसे बड़ी यही कामना थी। उसका वहाँ जाना शिष्टाचार के विरुद्ध था। आखिर उसने एक क्षण के बाद झूले की ओर देखकर कहा, ये इतने लड़के किधर से आ गए? वकील, रतन बाई को बाल समाज से बड़ा स्नेह है। न जाने कहाँ कहाँ से इतने लड़के जमा हो जाते हैं। अगर आपको बच्चों से प्यार है तो जाइए। रमा तो यही चाहता ही था। चट झूले के पास जा पहुँचा। रतन उसे देखकर मुस्कुराई और बोली, इन शैतानों ने मेरी नाक में दम कर रखा है। झूले से इन सबों का पेट ही नहीं भरता। आइए जरा आप भी बेगार कीजिए, मैं तो थक गई। यह कहकर वह पक्के चबूतरे पर बैठ गई। रमा झोंके देने लगा। बच्चों ने नया आदमी देखा तो सब के सब अपनी बारी के लिए उतावले होने लगे। रतन के हाथों दो दो बारियाँ आ चुकी थी, पर यह कैसे हो सकता था कि कुछ लड़के तो तीसरी बार झूले और बाकी बैठे मुँह ताके। दो उतरते तो चार झूले पर बैठ जाते। रमा को बच्चों से नाम मात्र को भी प्रेम न था, पर वह इस वक्त फंस गया था। क्या करता?
आखिर आधा घंटे के बेगार के बाद उसका जी उब गया। घड़ी में साढ़े नौ बज रहे थे। मतलब कि बात कैसे छेड़े? रतन तो झूले में इतनी मगन थी, मानो उसे रुपयों की सूद ही नहीं है। सहसा रतन ने झूले के पास जाकर कहा, बाबूजी, मैं बैठती हूँ, मुझे झुलाइए, मगर नीचे से नहीं, झूले पर खड़े होकर पैंग मारिए। रमा बचपन ही से झूले पर बैठने से डरता था। एक बार मित्रों ने ज़बरदस्ती झूले पर बिठा दिया तो उसे चक्कर आने लगा, पर इस अनुरोध ने उसे झूले पर आने के लिए मजबूर कर दिया। अपनी अयोग्यता कैसे प्रकट करे? रतन दो बच्चों को लेकर बैठ गई और यह गीत गाने लगी। कदम की डरिया झूला पर गयो री, राधा रानी झूलन आई। रमा झूले पर खड़ा होकर पेंग मारने लगा, लेकिन उसके पांव कांप रहे थे और दिल बैठा जा रहा था। जब झूला ऊपर से फिरता था तो उसे ऐसा जान पड़ता था मानो कोई तरल वस्तु उसके वक्ष में चुभती चली जा रही है और रतन लड़कियों के साथ गा रही थी। कदम की डरिया झूला पर गयो री, राधा रानी झूलन आई। एक क्षण के बाद रतन ने कहा, जरा और बढ़ाइए साहब, आपसे तो झूला बढ़ता ही नहीं। रमा ने लज्जित होकर और जोर लगाया पर झूला न बढ़ा। रमा के सिर में चक्कर आने लगा। रतन, आपको पैंग मारना नहीं आता? कभी झूला नहीं झूले? रमा ने झिझकते हुए कहा, हाँ, इधर तो वर्षों से नहीं बैठा। रतन, तो आप इन बच्चों को संभाल कर बैठिए, मैं आपको झुलाऊंगी। अगर उस डाल से न छूले तो कहिएगा। रमा के प्राण सूख गए। बोला, आज तो बहुत देर हो गई है, फिर कभी आऊँगा। रतन, अजी अभी क्या देर हुई है, दस भी नहीं बजे, घबराइए नहीं, अभी बहुत रात बाकी है, खूब झूल कर जाइएगा, कल Jalpa को लाइएगा, हम दोनों झूलेंगे। रामा झूले पर से उतर आया तो उसका चेहरा सहमा हुआ था। मालूम होता था अब गिरा अब गिरा। वह लड़खड़ाता हुआ साइकिल की ओर चला और उस पर बैठकर तुरंत घर भागा। कुछ दूर तक उसे कुछ होश ही न रहा। पांव आप ही आप पैडल घुमाते जाते थे। आधी दूर जाने के बाद उसे होश आया। उसने साइकिल घुमा दी, कुछ दूर चला, फिर उतरकर सोचने लगा, आज संकोच में पड़कर कैसी बाजी हाथ से खोई। वहां से चुपचाप अपना सा मुंह लिए लौटा आया। क्यों उसके मुंह में आवाज़ नहीं निकली? रतन कुछ हवा तो थी नहीं जो उसे खा जाती। सहसा उसे याद आया थैली में आठ सौ रुपये थे। Jalpa ने झुंझलाकर थैली की थैली उसके हवाले कर दी। शायद उसने भी गिना नहीं, नहीं तो ज़रूर कहती। कहीं ऐसा न हो थैली किसी को दे दे या और रुपयों में मिला दे तो गजब ही हो जाए। कहीं का ना रहूं, क्यों ना इसी वक्त चल के बेशी रुपए मांग लूं।
लेकिन बहुत देर हो चुकी है, सवेरे फिर आना पड़ेगा। मगर यह दो सौ रुपये मिल भी गए, तब भी तो पाँच सौ रुपयों की कमी रहेगी। उसका क्या प्रबंध होगा? ईश्वर ही बेड़ा पार लगाए तो लग सकता है। सवेरे कुछ प्रबंध न हुआ तो क्या होगा? यह सोचकर वह कांप उठा। जीवन में ऐसे अवसर भी आते हैं जब निराशा में भी हमें आशा होती है। रमा ने सोचा, एक बार फिर गंगू के पास चलूं, शायद दुकान पर मिल जाए, उसके हाथ पांव जोड़ूं, संभव है कुछ दया आ जाए। वह सर्राफे जा पहुंचा, मगर गंगू की दुकान बंद थी। वह लौटा ही था कि चरणदास आता हुआ दिखाई दिया। रमा को देखते ही बोला, बाबूजी, आपने तो इधर का रास्ता ही छोड़ दिया, कहिए रुपए कब तक मिलेंगे? रमा ने विनम्र भाव से कहा, अब बहुत जल्द मिलेंगे भाई, देर नहीं है। देखो गंगू के रुपए चुकाए हैं, अब की तुम्हारी बारी है। चरणदास, वह सब किस्सा मालूम है, गंगू ने होशियारी से अपने रुपए न लिए होते तो हमारी तरह टापा करते। साल भर हो रहा है, रुपए सैकड़े का सूद भी रखिए तो चौरासी रुपए होते हैं। कल आकर हिसाब कर जाइए, सब नहीं तो आधा तिहाई कुछ दे दीजिए। लेते देते रहने से मालिक को ढांढस रहता है, कान में तेल डालकर बैठे रहने से तो उसे शंका होने लगती है कि उसकी नीयत खराब है। तो कल कब आइएगा? रमानाथ, भाई कल मैं रुपए लेकर तो ना आ सकूँगा, यूँ जब कहो तब चला आऊँ। क्यों, इस वक्त अपने सेठ जी से चार पाँच सौ रुपये का बंदोबस्त न करा दोगे? तुम्हारी मुट्ठी भी गर्म कर दूंगा। चरणदास, कहाँ की बात लिए फिरते हो बाबूजी? सेठ जी एक कौड़ी तो देंगे नहीं। उन्होंने यही बहुत सुलूक किया कि नालिश नहीं कर दी। आपके पीछे मुझे बहुत बातें सुननी पड़ती हैं। क्या बड़े मुंशी जी से कहना पड़ेगा? रमा ने झल्ला कर कहा, तुम्हारा देनदार मैं हूँ, बड़े मुंशी जी नहीं। मैं मर गया नहीं हूँ, घर छोड़कर भागा भी नहीं जाता हूँ। इतने अधीर क्यों हो जाते हो? चरणदास, साल भर हुआ एक कौड़ी नहीं मिली, अधीर ना हो तो क्या हो? कल कम से कम दो सौ रुपये गिर कर रखिएगा। रमानाथ, मैंने कह दिया मेरे पास अभी रुपए नहीं है। चरणदास, रोज गठरी काट काट कर रखते हो, उस पर कहते हो रुपए नहीं है। कल रुपए जुटा रखना, कल आदमी जरूर आएगा। रमा ने उसका कोई जवाब न दिया। आगे बढ़ा। इधर आया था कि कुछ काम निकलेगा, उल्टे तकाजा सहना पड़ा। कहीं दुष्ट सचमुच बाबूजी के पास तकाजा न भेज दे।
आग ही हो जाएँगे। Jalpa भी समझेगी, कैसा लबाड़िया आदमी है। इस समय रमा की आँखों से आँसू तो न निकलते थे, पर उसका एक एक रोआ रो रहा था। Jalpa से अपनी असली हालत छिपाकर उसने कितनी भारी भूल की थी। वह समझदार औरत है। अगर उसे मालूम हो जाता कि मेरे घर में भूंजी भाँग भी नहीं है तो वह मुझे कभी उधार गहने न लेने देती। उसने तो कभी अपने मुँह से कुछ नहीं कहा। मैं ही अपनी शान जमाने के लिए मरा जा रहा था। इतना बड़ा बोझ सिर पर लेकर भी मैंने क्यों किफ़ायत से काम नहीं लिया? मुझे एक एक पैसा दांतों से पकड़ना चाहिए था। साल भर में मेरी आमदनी सब मिलाकर एक हज़ार से कम ना हुई होगी। अगर किफ़ायत से चलता तो इन दोनों महाजनों के आधे आधे रुपए तो ज़रूर अदा हो जाते। मगर यहाँ तो सिर पर शामत सवार थी। इतनी क्या ज़रूरत थी कि Jalpa मोहल्ले भर की औरतों को जमा करके रोज़ सैर करने जाती? सैकड़ों रुपए तो तांगे वाला ले गया होगा, मगर यहाँ तो उस पर रौब जमाने की पड़ी हुई थी। सारा बाजार जान जाए कि लाला नीरे लफंगे हैं, पर अपनी स्त्री न जानने पाए। वाह रे बुद्धि, दरवाजे के लिए पर्दों की क्या ज़रूरत थी? दो लैंप क्यों लाया? नई निवार लेकर चारपाई क्यों बनवाई? उसने रास्ते ही में उन खर्चों का हिसाब तैयार कर लिया जिन्हें उसकी हैसियत के आदमी को टालना चाहिए था। आदमी जब तक स्वस्थ रहता है, इसे इसकी चिंता नहीं रहती कि वह क्या खाता है, कितना खाता है, कब खाता है। लेकिन जब कोई विकार उत्पन्न हो जाता है तो उसे याद आती है कि कल मैंने पकौड़ियाँ खाई थी। विजय बहिर्मुखी होता है और पराजय अंतर्मुखी। Jalpa ने पूछा, कहाँ चले गए थे? बड़ी देर लगा दी। रमानाथ, तुम्हारे कारण रतन के बंगले पर जाना पड़ा। तुमने सब रुपए उठाकर दे दिए, उसमें दो सौ रुपये मेरे भी थे। Jalpa, तो मुझे क्या मालूम था? तुमने कहा भी तो ना था, मगर उनके पास से रुपए कहीं नहीं जा सकते, वह आप ही भेज देंगी। रमानाथ, माना, पर सरकारी रकम तो कल दाखिल करानी पड़ेगी ना। Jalpa, कल मुझसे दो सौ रुपये ले लेना, मेरे पास हैं। रमा को विश्वास ही नहीं आया। बोला, कहीं हो ना तुम्हारे पास, इतने रुपए कहाँ से आए? Jalpa, तुम्हें इससे क्या मतलब, मैं तो दो सौ रुपये देने को कहती हूँ। रमा का चेहरा खिल उठा, कुछ कुछ आशा बंधी। दो सौ रुपये वह दे दे, दो सौ रुपये रतन से ले लूँ, सौ रुपये मेरे पास हैं ही, तो कुल तीन सौ की कमी रह जाएगी। मगर यही तीन सौ रुपये कहाँ से आएँगे? ऐसा कोई नज़र न आता था जिससे इतने रुपए मिलने की आशा की जाए। हाँ, अगर रतन सब रुपए दे दे तो बिगड़ी बात बन जाए। आशा का यही एक आधार रह गया था। जब वह खाना खाकर लेटा तो Jalpa ने कहा, आज किस सोच में पड़े हो? रमानाथ, सोच किस बात का? क्या मैं उदास हूँ?
Jalpa हाँ किसी चिंता में पड़े हुए हो, मगर मुझसे बताते नहीं हो। रमानाथ, ऐसे कोई बात होती तो तुमसे छिपाता? Jalpa, वाह, तुम अपने दिल की बात मुझसे क्यों कहोगे? ऋषियों की आज्ञा नहीं है ना? रमानाथ, मैं उन ऋषियों की भक्ति में नहीं हूँ। Jalpa, वह तो तब मालूम होता जब मैं तुम्हारे हृदय में बैठ कर देखती। रमानाथ, वहाँ तुम अपनी ही प्रतिमा देखती। रात को Jalpa ने एक भयंकर स्वप्न देखा। वह चिल्ला पड़ी। रमा ने चौंक कर पूछा, क्या है Jalpa? क्या स्वप्न देख रही हो? Jalpa ने इधर उधर घबराई हुई आँखों से देखकर कहा, बड़े संकट में जान पड़ी थी, न जाने कैसा सपना देख रही थी। रमानाथ, क्या देखा? Jalpa, क्या बताऊँ, कुछ कहा नहीं जाता। देखती थी तुम्हें कई सिपाही पकड़े लिए जा रहे हैं। कितना भयंकर रूप था उनका। रमा का खून सूख गया। दो चार दिन पहले इस स्वप्न को उसने हँसी में उड़ा दिया होता। इस समय वह अपने को सशंकित होने से न रोक सका, पर बाहर से हंसकर बोला, तुमने सिपाहियों से पूछा नहीं, इन्हें क्यों पकड़े लिए जाते हो? Jalpa, तुम्हें हँसी सूझ रही है और मेरा हृदय कांप रहा है। थोड़ी देर के बाद रमा ने नींद में बकना शुरू किया, अम्मा कहे देता हूँ, फिर मेरा मुँह न देखोगी, मैं डूब मरूँगा। Jalpa को अभी तक नींद न आई थी। भयभीत होकर उसने रमा को जोर से हिलाया और बोली, तुम तो हँसते थे और खुद बकने लगे। सुनकर रोए खड़े हो गए। स्वप्न देखते थे क्या? रमा ने लज्जित होकर कहा, हाँ जी, न जाने क्या देख रहा था, कुछ याद नहीं। Jalpa ने पूछा, अम्मा जी को क्यों धमका रहे थे? सच बताओ, क्या देखते थे? रमा ने सिर खुजलाते हुए कहा, सच में कुछ याद नहीं आता, यूँ ही बकना लगा हूँगा। Jalpa, अच्छा तो करवट सोना, चित सोने से आदमी बकने लगता है। रमा करवट पौट गया, पर ऐसा जान पड़ता था मानो चिंता और शंका दोनों आँखों में बैठी हुई निद्रा के आक्रमण से उनकी रक्षा कर रही है। जगते हुए दो बज गए। सहसा Jalpa उठ बैठी और सुराही से पानी उड़ेलते हुए बोली, बड़ी प्यास लगी थी, क्या तुम अभी तक जाग रहे हो? रमा, हाँ जी, नींद उजट गई है। मैं सोच रहा था तुम्हारे पास दो सौ रुपये कहाँ से आ गए, मुझे इसका आश्चर्य है।
Jalpa, ये रुपए मैं मायके से लाई थी, कुछ विदाई में मिले थे, कुछ पहले से रखे थे। रमानाथ, तब तो तुम रुपए जमा करने में बड़ी कुशल हो, यहाँ क्यों नहीं कुछ जमा किया? Jalpa ने मुस्कुराकर कहा, तुम्हें पाकर अब रुपए की परवाह नहीं रही। रमानाथ, अपने भाग्य को कोसती होगी। Jalpa, भाग्य को क्यों कोसूं? भाग्य को वो औरत रोए जिनका पति निखट्टू हो, शराबी हो, दुराचारी हो, रोगी हो, तानों से स्त्री को छेदता रहे, बात बात पर बिगड़े। पुरुष मन का हो तो स्त्री उसके साथ उपवास करके भी प्रसन्न रहती है। रमा ने विनोद भाव से कहा, तो मैं तुम्हारे मन का हूँ? Jalpa ने प्रेमपूर्ण गर्व से कहा, मेरी जो आशा थी उससे तुम कहीं बढ़कर निकले। मेरी तीन सहेलियाँ हैं, एक का भी पति ऐसा नहीं। एक एम में है पर सदा रोगी, दूसरा विद्वान भी है और धनी भी पर वैश्यागामी, तीसरा घर घुस्सू है और बिल्कुल निखट्टू। रमा का हृदय गदगद हो उठा। ऐसी प्रेम की मूर्ति और दया की देवी के साथ उसने कितना बड़ा विश्वासघात किया। इतना दुराव रखने पर भी जब इसे मुझसे इतना प्रेम है तो मैं अगर इससे निष्कपट होकर रहता तो मेरा जीवन कितना आनंदमय होता। प्रातःकाल रमा ने रतन के पास अपना आदमी भेजा। खत में लिखा, मुझे बड़ा खेद है कि कल Jalpa ने आपके साथ ऐसा व्यवहार किया जो उसे न करना चाहिए था। मेरा विचार यह कदापि न था कि रुपए आपको लौटा दूं। मैंने सर्राफ को ताकीद करने के लिए उससे रुपए लिए थे। कंगन दो चार रोज में अवश्य मिल जाएंगे, आप रुपए भेज दें। उसी थैली में दो सौ रुपये मेरे भी थे, वह भी भेजिएगा। अपने सम्मान की रक्षा करते हुए जितनी विनम्रता उससे हो सकती थी उसमें कोई कसर नहीं रखी। जब तक आदमी लौट कर न आया वह बड़ी व्यग्रता से उसकी राह देखता रहा। कभी सोचता कहीं बहाना न कर दे या घर पर मिले ही नहीं या दो चार दिन के बाद देने का वादा करे। सारा दारोमदार रतन के रुपए पर था। अगर रतन ने साफ जवाब दे दिया तो फिर सर्वनाश। उसकी कल्पना से ही रमा के प्राण सूखे जा रहे थे। आखिर नौ बजे आदमी लौटा। रतन ने दो सौ रुपये तो दे दिए थे, मगर खत का कोई जवाब न दिया था। रमा ने निराश आंखों से आकाश की ओर देखा। सोचने लगा, रतन ने खत का जवाब क्यों नहीं दिया? मामूली शिष्टाचार भी नहीं जानती। कितनी मक्कार औरत है। रात को ऐसा मालूम होता था कि साधुता और सज्जनता की प्रतिमा ही है, पर दिल में यह गुबार भरा हुआ था।
शेष रुपयों की चिंता में रमा को नहाने खाने की भी सुध न रही। कहार अंदर आया तो Jalpa ने पूछा, तुम्हें कुछ काम धंधे की भी खबर है कि मटर गश्ती ही करते रहोगे? दस बज रहे हैं और अभी तक तरकारी भाजी का कहीं पता नहीं। कहार ने त्योरियाँ बदल कर कहा तो का चार हाथ गोर लेकर लई, कामे से तो गवा रहीन। बाबू मेम साहब के तीर रुपया लेबे का भेजिन रहा। Jalpa, कौन मेम साहब? कहार, जौन मोटर पर चढ़कर आवत है। Jalpa, तो लाए रुपए? कहार, लाए काहे नहीं, पिरथी के छोर पर तो रहत हैं, दौड़त दौड़त गोड़ पिराए लाग। Jalpa, अच्छा चटपट जाकर तरकारी लाओ। कहार तो उधर गया। रमा रुपए लिए अंदर पहुंचा तो Jalpa ने कहा, तुमने अपने रुपए रतन के पास से मंगवा लिए ना, अब तो मुझसे ना लोगे? रमा ने उदासीन भाव से कहा, मत दो। Jalpa, मैंने कह दिया था रुपए दे दूंगी, तुम्हें इतनी जल्दी मांगने की क्यों सूझी? समझी होगी इन्हें मेरा इतना विश्वास भी नहीं। रमा ने हताश होकर कहा, मैंने रुपए नहीं मांगे थे, केवल इतना लिखा था कि थैली में दो सौ रुपये ज़्यादा हैं, उसने आप ही आप भेज दिए। Jalpa ने हंसकर कहा, मेरे रुपए बड़े भाग्यवान हैं, दिखाऊं? चुन चुन कर नए रुपए रखे हैं, सब इसी साल के हैं, चमाचम, देखो तो आंखें ठंडी हो जाए। इतने में किसी ने नीचे से आवाज़ दी, बाबूजी सेठ ने रुपए के लिए भेजा है। दयानाथ स्नान करने अंदर आ रहे थे। सेठ के प्यादे को देखकर पूछा, कौन सेठ, कैसे रुपए? मेरे यहाँ किसी के रुपए नहीं आते। प्यादा, छोटे बाबू ने कुछ माल लिया था, साल भर हो गए, अभी तक एक पैसा नहीं दिया। सेठ जी ने कहा है बात बिगड़ने पर रुपए दिए तो क्या दिए, आज को ज़रूर दिलवा दीजिए। दयानाथ ने रमा को पुकारा और बोले, देखो किस सेठ का आदमी आया है, उसका कुछ हिसाब बाकी है, साफ क्यों नहीं कर देते, कितना बाकी है इसका? रमा कुछ जवाब न देने पाया था कि प्यादा बोल उठा, पूरे सात सौ हैं बाबूजी। दयानाथ की आंखें फैलकर मस्तक तक पहुंच गई। सात सौ? क्यों जी, यह तो सात सौ कहता है। रमा ने टालने के इरादे से कहा, मुझे ठीक से मालूम नहीं। प्यादा, मालूम क्यों नहीं, पुर्जा तो है मेरे पास, तब से कुछ दिया ही नहीं, कम कहाँ से हो गए? रमा ने प्यादे को पुकार कर कहा, चलो तुम दुकान पर, मैं खुद आता हूँ। प्यादा, हम बिना कुछ लिए ना जाएंगे साहब, आप यूं ही टाल दिया करते हैं और बातें हमको सुननी पड़ती है।
रमा सारी दुनिया के सामने जलील बन सकता था, किंतु पिता के सामने जलील बनना उसके लिए मौत से कम न था। जिस आदमी ने अपने जीवन में कभी हराम का एक पैसा न छुआ हो, जिसे किसी से उधार लेकर भोजन करने के बदले भूखों रहना मंजूर हो, उसका लड़का इतना बेशर्म और बेगैरत हो, रमा पिता की आत्मा का यह घोर अपमान न कर सकता था। वह उन पर यह बात प्रकट न होने देना चाहता था कि उनका पुत्र उनके नाम को बट्टा लगा रहा है। कर्कश स्वर में प्यादे से बोला, तुम अभी यहीं खड़े हो? हट जाओ, नहीं तो धक्का देकर निकाल दिए जाओगे। प्यादा, हमें रुपए दिलवाइए, हम चले जाएँगे। हमें क्या आपके द्वार पर मिठाई मिलती है? रमानाथ, तुम न जाओगे? जाओ, लाला से कह देना, नालिश कर दें। दयानाथ ने डांट कर कहा, क्या बेशर्मी की बातें करते हो जी? जब गिरह में रुपए न थे तो चीज़ लाए ही क्यों? और लाए तो जैसे बने वैसे रुपए अदा करो। कह दिया नालिश कर दो। नालिश कर देगा तो कितनी आबरू रह जाएगी? इसका भी कुछ ख्याल है? सारे शहर में उंगलियाँ उठेंगी, मगर तुम्हें इसकी क्या परवाह? तुमको यह सूझी क्या एक बारगी इतनी बड़ी गठरी सिर पर लाद ली? कोई शादी ब्याह का अवसर होता तो एक बात भी थी। और वह औरत कैसी है जो पति को ऐसी बेहूदगी करते देखती और मना नहीं करती? आखिर तुमने क्या सोचकर यह कर्ज लिया? तुम्हारी ऐसी कुछ बड़ी आमदनी तो है नहीं। रमा को पिता की यह डांट बहुत बुरी लग रही थी। उसके विचार में पिता को इस विषय में कुछ बोलने का अधिकार ही न था। निसंकोच होकर बोला, आप नहा कितना बिगड़ रहे हैं? आपसे रुपए मांगने जाऊँ तो कहिएगा, मैं अपने रुपए से थोड़ा थोड़ा करके सब चुका दूँगा। अपने मन में उसने कहा, यह तो आप ही की करनी का फल है, आप ही के पाप का प्रायश्चित कर रहा हूँ। प्यादे ने पिता और पुत्र में वाद विवाद होते देखा तो चुपके से अपनी राह ली। मुंशी जी भुनभुनाते हुए स्नान करने चले गए। रमा ऊपर गया तो उसके मुँह पर लज्जा और ग्लानि की फटकार बरस रही थी। जिस अपमान से बचने के लिए वह डाल डाल पात पात भागता फिरता था, वह हो ही गया। इस अपमान के सामने सरकारी रुपयों की फ़िक्र भी गायब हो गई। कर्ज लेने वाले भला के हिम्मती होते हैं। साधारण बुद्धि का मनुष्य ऐसी परिस्थितियों में पड़कर घबरा उठता है, पर बैठक बाजों के माथे पर बल तक नहीं पड़ता। रमा अभी इस कला में दक्ष नहीं हुआ था। इस समय यमदूत यदि उसके प्राण हरने आता तो वह आँखों से दौड़ कर उसका स्वागत करता। कैसे क्या होगा, यह शब्द उसके एक एक रोम से निकल रहा था। कैसे क्या होगा? इससे अधिक वह इस समस्या की और व्याख्या न कर सकता था। यही प्रश्न एक सर्वव्यापी पिशाच की भांति उसे घूरता दिखाई देता था। कैसे क्या होगा?
यही शब्द अगणित बगुलों की भांति चारों ओर उठते जा रहे थे। वह इस पर विचार न कर सकता था, केवल उसकी ओर से आँखें बंद कर सकता था। उसका चित्त इतना खिन्न हुआ कि आँखें सजल हो गईं। Jalpa ने पूछा, तुमने तो कहा था इसके अब थोड़े ही रुपए बाकी हैं? रमा ने सिर झुकाकर कहा, यह दोस्त झूठ बोल रहा था, मैंने कुछ रुपए दिए हैं। Jalpa, दिए होते तो कोई रुपयों का तकाजा क्यों करता? जब तुम्हारी आमदनी इतनी कम थी तो गहने लिए ही क्यों? मैंने तो कभी जिद न की थी। और मान लो मैं दो चार बात कह देती तो तुम्हें समझ बूझ कर काम लेना चाहिए था। अपने साथ मुझे भी चार बातें सुनवा दी। आदमी सारी दुनिया से पर्दा रखता है, लेकिन अपनी स्त्री से पर्दा नहीं रखता। तुम मुझसे भी पर्दा रखते हो। अगर मैं जानती तुम्हारी आमदनी इतनी थोड़ी है तो मुझे क्या ऐसा शौक चल रहा था कि मोहल्ले भर की स्त्रियों को तांगे पर बैठा बैठा कर सैर कराने ले जाती? अधिक से अधिक यही तो होता कि कभी कभी चित्त दुखी हो जाता, पर यह तकाजे तो न सहने पड़ते। कहीं नालिश कर दे तो सात सौ के एक हज़ार हो जाएँ। मैं क्या जानती थी कि तुम मुझसे यह छल कर रहे हो। कोई वैसा तो थी नहीं कि तुम्हें नोच खसोट कर अपना घर बढ़ना मेरा काम होता। मैं तो भले बुरे दोनों ही की साथिन हूँ। भले में तुम चाहे मेरी बात मत पूछो, बुरे में तो मैं तुम्हारे ही गले पड़ूँगी। रमा के मुख से एक शब्द न निकला। दफ्तर का समय आ गया था। भोजन करने का अवकाश न था। रमा ने कपड़े पहने और दफ्तर चला। जागेश्वरी ने कहा, क्या बिना भोजन किए चले जाओगे? रमा ने कोई जवाब न दिया और घर से निकलना ही चाहता था कि Jalpa झपट कर नीचे आई और उसे पुकार कर बोली, मेरे पास जो दो सौ रुपये हैं उन्हें क्यों नहीं सर्राफ को दे देते? रमा ने चलते वक्त जानबूझकर Jalpa से रुपए न मांगे थे। वह जानता था Jalpa मांगते ही दे देगी, लेकिन इतनी बातें सुनने के बाद अब रुपए के लिए उसके सामने हाथ फैलाते उससे संकोच ही नहीं, भय होता था कहीं वह फिर ना उपदेश देने बैठ जाए। इसकी अपेक्षा आने वाली विपत्तियाँ कहीं हल्की थीं। मगर Jalpa ने उसे पुकारा तो कुछ आशा बंधी, ठिठक गया और बोला, अच्छी बात है, लाओ दे दो। वह बाहर के कमरे में बैठ गया। Jalpa दौड़ कर ऊपर से रुपए लाई और गिन गिन कर उसकी थैली में डाल दिए। उसने समझा था रमा रुपए पाकर फूला न समाएगा, पर उसकी आशा पूरी न हुई। अभी तीन सौ रुपए की फिक्र करनी थी, वह कहाँ से आएगा? भूखा आदमी इच्छापूर्ण भोजन चाहता है, दो चार फुलकों से उसकी तुष्टि नहीं होती। सड़क पर आकर रमा ने एक तांगा लिया और उसे जॉर्ज टाउन चलने को कहा। शायद रतन से भेंट हो जाए। वह चाहे तो तीन सौ रुपये का बड़ी आसानी से प्रबंध कर सकती है।
रास्ते में वह सोचता जाता था, आज बिल्कुल संकोच न करूँगा। जरा देर में जॉर्ज टाउन आ गया। रतन का बांग्ला भी आया। वह बरामदे में बैठी थी। रमा ने उसे देखकर हाथ उठाया, उसने भी हाथ उठाया, पर वहाँ उसका सारा संयम टूट गया। वह बंगले में न जा सका। तांगा सामने से निकल गया। रतन बुलाती तो वह चला जाता। वह बरामदे में न बैठी होती तब भी शायद वह अंदर जाता, पर उसे सामने बैठे देखकर वह संकोच में डूब गया। जब तांगा गवर्नमेंट हाउस के पास पहुँचा तो रमा ने चौंक कर कहा, चुंगी के दफ्तर चलो। तांगे वाले ने घोड़ा उधर मोड़ दिया। ग्यारह बजते बजते रमा दफ्तर पहुँचा। उसका चेहरा उतरा हुआ था, छाती धड़क रही थी। बड़े बाबू ने ज़रूर पूछा होगा, जाते ही बुलाएँगे, दफ्तर में जरा भी रियायत नहीं करेंगे। तांगे से उतरते ही उसने पहले अपने कमरे की तरफ़ निगाह डाली। देखा, कई आदमी खड़े उसकी राह देख रहे हैं। वह उधर न जाकर रमेश बाबू के कमरे की ओर गया। रमेश बाबू ने पूछा, तुम अब तक कहाँ थे जी? खजांची साहब तुम्हें खोजते फिरते हैं। चपरासी मिला था? रमा ने अटकते हुए कहा, मैं घर पर नहीं था, जरा वकील साहब की तरफ़ चला गया था। एक बड़ी मुसीबत में फंस गया हूँ। रमेश, कैसी मुसीबत? घर पर तो कुशल है? रमानाथ, जी हाँ, घर पर तो कुशल है। कल शाम को यहाँ काम बहुत था, मैं उसमें ऐसा फंसा कि वक्त की कुछ खबर ही ना रही। जब काम ख़त्म करके उठा तो खजांची साहब चले गए थे। मेरे पास आमदनी के आठ सौ रुपये थे। सोचने लगा इसे कहाँ रखूँ, मेरे कमरे में कोई संदूक है ही नहीं। यही निश्चय किया कि साथ लेता जाऊँ। पाँच सौ रुपये नकद थे, वह तो मैंने थैली में रखे, तीन सौ रुपये के नोट जेब में रख लिए और घर चला। चौक में एक दो चीज़ें लेनी थी, उधर से होता हुआ घर पहुँचा तो नोट गायब थे। रमेश बाबू ने आँखें गार कर कहा, तीन सौ के नोट गायब हो गए? रमानाथ, जी हाँ, कोट के ऊपर की जेब में थे, किसी ने शायद निकाल लिए। रमेश, और तुमको मारकर थैली नहीं छीन ली? रमानाथ, क्या बताऊँ बाबूजी, तब से चित्त की जो दशा हो रही है वह बयान नहीं कर सकता। तब से अब तक इसी फिक्र में दौड़ रहा हूँ, कोई बंदोबस्त न हो सका। रमेश, अपने पिता से तो कहा ही ना होगा। रमानाथ, उनका स्वभाव तो आप जानते हैं, रुपए तो ना देते, उल्टी डांट सुनाते। रमेश, तो फिर क्या फिक्र करोगे? रमानाथ, आज शाम तक कोई ना कोई फिक्र करूँगा ही।
रमेश ने कठोर भाव धारण करके कहा तो फिर करो ना, इतनी लापरवाही तुमसे हुई कैसे? या मेरी समझ में नहीं आता? मेरी जेब से तो आज तक एक पैसा न गिरा। आँखें बंद करके रास्ता चलते हो या नशे में थे? मुझे तुम्हारी बात पर विश्वास नहीं आता। सच सच बतला दो, कहीं अनाप शनाप में तो खर्च नहीं कर डाले। उस दिन तुमने मुझसे क्यों रुपए मांगे थे? रमा का चेहरा पीला पड़ गया। कहीं कलई तो न खुल जाएगी। बात बनाकर बोला, क्या सरकारी रुपया खर्च कर डालूँगा? उस दिन तो आपसे रुपए इसलिए मांगे थे कि बाबूजी को एक ज़रूरत आ पड़ी थी। घर में रुपए न थे। आपका खत मैंने उन्हें सुना दिया था। बहुत हंसे। दूसरा इंतज़ाम कर लिया। इन नोटों के गायब होने का तो मुझे खुद ही आश्चर्य है। रमेश, तुम्हें अपने पिताजी से मांगते संकोच होता हो तो मैं खत लिखकर मंगवा लूँ? रमा ने कानों पर हाथ रखकर कहा, नहीं बाबूजी, ईश्वर के लिए ऐसा ना कीजिए। ऐसी ही इच्छा है तो मुझे गोली मार दीजिए। रमेश ने एक क्षण तक कुछ सोचकर कहा, तुम्हें विश्वास है शाम तक रुपए मिल जाएँगे? रमानाथ हाँ आशा तो है। रमेश तो इस थैली के रुपए जमा कर दो, मगर देखो भाई, मैं साफ साफ कह देता हूँ, अगर कल दस बजे तक रुपए नहीं लाए तो मेरा दोष नहीं। कायदा तो यही कहता है कि मैं उसी वक्त तुम्हें पुलिस के हवाले करूँ, लेकिन तुम अभी लड़के हो इसलिए क्षमा करता हूँ, वरना तुम्हें मालूम है मैं सरकारी काम में किसी प्रकार की मुरव्वत नहीं करता। अगर तुम्हारी जगह मेरा बेटा या भाई होता तो भी मैं उसके साथ यही सुलूक करता, बल्कि शायद इससे सख्त। तुम्हारे साथ तो फिर भी बड़ी नरमी कर रहा हूँ। मेरे पास रुपए होते तो तुम्हें दे देता, लेकिन मेरी हालत तुम जानते हो। हाँ, किसी का कर्ज नहीं रखता, ना किसी को कर्ज देता हूँ, ना किसी से लेता हूँ। कल रुपए ना आए तो बुरा होगा, मेरी दोस्ती भी तुम्हें पुलिस के पंजे से ना बचा सकेगी। मेरी दोस्ती ने आज अपना हक अदा कर दिया, वरना इस वक्त तुम्हारे हाथों में हथकड़ियाँ होती। हथकड़ियाँ? यह शब्द तीर की भांति रमा की छाती में लगा। वह सिर से पांव तक कांप उठा। उस विपत्ति की कल्पना करके उसकी आँखें डबडबा गई। वह धीरे धीरे सिर झुकाए सजा पाए हुए कैदी की भांति जाकर अपनी कुर्सी पर बैठ गया। पर यह भयंकर शब्द बीच बीच में उसके हृदय में गूंज जाता था। आकाश पर काली घटाएं छाई हुई थी, सूर्य का कहीं पता न था। क्या वह भी उस घटा रूपी कारागार में बंद है? क्या उसके हाथों में भी हथकड़ियां हैं? धन्यवाद।